पुराने ज़माने का बजाज चेतक अब नए अवतार में आ गया है, वो भी इलेक्ट्रिक रूप में। इसका नया नाम है चेतक इलेक्ट्रिक। कंपनी ने सितंबर 2019 में इसकी प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी थी और अब 15 जनवरी से इसकी जो बुकिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। मात्र 2000 रुपये में आप इसको बुक कर सकेंगे और जनवरी एंड में इसकी डिलीवरी स्टार्ट हो जाएगी कंपनी के अनुसार। इसकी कीमत क्या होगी, क्या इसके फीचर्स हैं, क्या-क्या सुविधाएं आपको इसके साथ मिलेंगी, ये सब जानने के लिए देखिए ये खास रिपोर्ट।
Bajaj Chetak electric का जो स्टार्टिंग प्राइस रखा है वो है 1 लाख रुपए। इसमें दो वेरिएंट्स हैं, एक अर्बेन और एक प्रीमियम। अर्बेन में फ्रंट में drum brake हैं जिसकी कीमत 1 लाख रुपए है, वहीं प्रीमियम की कीमत 1,15,000 रुपए है। इसके फ्रंट में disc brake दिए गए हैं जिससे इसकी कीमत 15,000 रुपए बढ़ गई है। बजाज का इस Electric Scooter में दो मोड होंगे जिसमें एक इको मोड होगा और एक स्पोर्ट्स मोड होगा। इको मोड की जो रेंज होगी वो 95 किलोमीटर तक की होगी और स्पोर्ट्स मोड की जो रेंज होगी वो 85 किलोमीटर्स की होगी, 85 किलोमीटर्स की। मतलब कि आप अगर आप इको मोड में चल रहे हैं तो 95 किलोमीटर तक इस स्कूटर को चला सकते हैं, नहीं तो 85 किलोमीटर तक ही चला पाएंगे। बात इसकी अब बैटरी की करते हैं। इसमें 3 किलोवाट की बैटरी दी गई है जो 16 एनएम का टॉर्क जनरेट करती है। फुल चार्ज कितने समय में हो पाएगी, इसको 5 घंटे लगेंगे फुल चार्ज होने में। 1 घंटे में ये 25% तक चार्ज हो सकती है कंपनी के अनुसार। वहीं इसके लुक्स और डिज़ाइन की बात करें तो स्कूटर में 12 इंच के कास्ट एलॉय व्हील दिए गए हैं और इसकी जो बॉडी है वो प्लास्टिक बॉडी नहीं होगी जो स्कूटरों में अक्सर आजकल स्कूटीज़ में आ रही है। इसको पूरी मेटल बॉडी दी गई है। रेट्रो डिज़ाइन इसको दिया गया है पूरा, जो पहले बजाज के जो स्कूटर आते थे उनकी ये आपको याद दिलाएगा। इसकी हेडलाइट्स की बात करें तो इसमें एलईडी हेडलाइट्स दी गई हैं। उसके साथ एक स्ट्रिप होगी जो एलईडी की, जो डे टाइम में जली रहेगी। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है कि हेडलाइट्स जो हैं दिन में जली रहें, तो इसमें उसके लिए एक एलईडी की स्ट्रिप दी गई है ताकि दिखाई दे बड़े वाहनों को कि स्कूटी, छोटा वाहन स्कूटर आ रहा है। वहीं इस स्कूटर में खास बात ये होगी कि इसकी एक स्मार्टफोन ऐप होगी जो कि आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको स्कूटर की लोकेशन, उसमें कितनी रेंज बची है, कितने किलोमीटर अभी वो चल सकता है और उसमें कितनी चार्जिंग बची है, ये भी वो आपको बताएगी। साथ ही एक ऐप आपको कंपनी से भी डायरेक्ट कनेक्ट रखेगी, जो कि एक सिक्योरिटी फीचर भी होगा और यूज़र्स का इंटरेक्ट भी होगा कंपनी के साथ, तो अपना एक्सपीरियंस भी शेयर कर सकते हैं, सर्विसिंग का भी देख सकते हैं। तो ये एक नया फीचर कंपनी इसमें दे रही है जो कि अब तक अन्य वाहनों में देखने में नहीं आया था।
साथ ही इसमें एक इंटेलिजेंट ब्रेकिंग सिस्टम है, ब्रेक मारने पर जो कि उसको ब्रेकिंग हीट में कन्वर्ट करेगा और काइनेटिक एनर्जी इसको बन जाएगी उसकी, जिससे कि आपकी जो स्कूटर की जो रेंज है वो इंक्रीज हो जाएगी। मतलब कि उससे वो बिजली जो है वो उत्पन्न करेगा और स्कूटर की जो रेंज है वो बढ़ जाएगी। ये एक अच्छा सिस्टम जो है इस स्कूटर में लगाया गया है ताकि ब्रेक मारने पर भी एनर्जी वेस्ट ना हो बल्कि एनर्जी बढ़े। और साथ ही कंपनी आपको अगर आप ये स्कूटर परचेज करते हैं तो फ्री होम चार्जर जो है इंस्टॉल करके देगी। बजाज खुद जाकर आपके घर पर चार्जिंग स्टेशन लगाएगा, जहां पर आप अपने घर पर इस स्कूटर को चार्ज कर सकते हैं। एक अन्य खास बात यह है कि स्कूटर में रिवर्स गियर भी दिया जाएगा। ये अब तक टू व्हीलर्स में देखने में नहीं आता था और जो बुजुर्ग होते हैं जो स्कूटर चलाते हैं अक्सर उन पे उनको बैक करने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं और लड़कियों को, तो उनके लिए एक अच्छा फीचर हो सकता है कि रिवर्स गियर दिया गया है ताकि वो आसानी से टू व्हीलर को बैक कर लें। वहीं इसकी वारंटी की बात करें तो कंपनी इसकी 3 साल और 50,000 किलोमीटर की वारंटी दे रही है और साथ ही 3 फ्री सर्विस भी होंगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।